सही माइने में निर्थे एक जीवन में उसी को साधले तो बहुत कमी लगती है मुझे ऐसा लगता कि एक जीवन कम है एक चीज के लिए इतनी ये बड़ी-बड़ी परंपरा ही रही और बुज़र्गों ने कैसे-कैसे बना दी लेकिन नहां ये कभी-कभी जैसे सिकाते हैं वक्त कोई नहीं है क्लास में यह कहीं कर्कम में कोई पस गया तो तो अच्छा हम जो तबला बजाते हैं एक इसकी विशेष्टा और भी बताऊं जितने भी आप निर्ति गुरूं से बातचीत हो या कभी आप उनके करकम में देखेंगे हम लोग जो भी बजाएंगे या गाएंगे है निर्ति के आसफास जैसा है कर मुझे कहां कि किसी दिली घराने का कोई विशेष काईदा ये सब शायद हम इतना नहीं पजाएंगे पड़ निर्ति के बोलनों को जरूर हम तबले के साथ उनके साथ बजा देते हैं जैसे अभी निर्टे के बोल लिया, भी धाती पे धाती पे बजा तो लेंगे, पर वो एक सही मायने में जैसा होना चाहिए, वो बात इमादारी से नहीं होगी, वैसे ही जैसे कभी गायने में, अब होता है क्या है कि आप कुछ बंदिश चाहते हैं कि ये बंदिश ऐसे गाई जाए क्योंकि मेरे मन में वो भाव या जो भी कुछ आ रहा है कि मैं ऐसा करूँ, अब गायक है, नेचली उन्होंने अपनी गायक की का एक परमपरा अनुसार जैसे गायन सीका है, अब ये नहीं जरूरी है कि जैसा उन्होंने गायन सीका है, वैसा ही मेरा भाव मेरे मन में आ रहा वो अलग तरीके की हो गई, तो अब तब हम अपने कैसे बता रेते हैं अब मेरे मन में ऐसा है कि क्रिशन जैसे अश्टरपद ये के नाचेता सुधंग श्री नदनन्द ये सुदाजी की रचना है, हर सक्ष इसे कई लोग करते भी है, कई लोग कराते भी है उनकी अब आप देखेंगे तो अगर किसी और गुरुजन को निर्ते करते या इस पर भाव करते भी देखेंगे तो उनकी राग कुछ अलग होगी, क्योंकि उनका वो मनों को छूने वाला स्वर जो है, स्वर ऐसी चीज है जो दिल को छूती है तो गले से निकलती है जब तक वो वहां ना पहुंचे तो यहां गले से और दिल को छूने से ही स्वर निकलता है और दिल को छूने से वह भाव बन पाता है अगर हम ऐसे उपरी तौर पर करें तो गहराई का भाव नहीं बनेगा तो मुझे ऐसा लगा ना चरता सुर्भी श्री ना दन दन ना चरता दन ऐसा संगीत हम लोगों का मिल के चल गावता है